Courage, justice, leadership, service before self. दोस्तों ये सारे वैल्यूज अगर मैं आपके सामने बोलूं तो आपके सामने क्या इमेज बनकर आता है? तो मोस्ट लाइकली आपको ध्यान में आता होगा कोई फौजी शायद दिखे, आर्मी ऑफिसर या फिर कोई पुलिस ऑफिसर दिखे। लेकिन क्या आपको कोई पॉलिटिशियन आपके सामने नज़र आते हैं इन सारे वैल्यूज से एसोसिएट होते हुए? मुश्किल है, बहुत कम है इंडिया में या वर्ल्ड में कि इन सारे पॉलिटिशियन से, जितने भी पॉलिटिशियंस हैं उनसे हम ये सारे वैल्यूज एसोसिएट करें। पर दोस्तों रशिया में एक मिनिस्टर ये सारे वैल्यूज को शो करते हुए वो मृत्यु को पा जाते हैं, उनकी मौत हो जाती है। लेकिन इस वक्त उन्होंने ये सारे वैल्यूज शो किए, तो कितना ही western world Russian system of governance को गाली दे दे या फिर कह ले, कितना ही क्यों ना कह ले कि वहां पर जो मिनिस्टर्स हैं वो सारे के सारे खुद को सर्व करने के लिए बैठे हैं, लेकिन उनके कोई मंत्री जो कि किसी व्यक्ति की जान बचाने के लिए अपनी प्राणों की आहुति दे दें, ये बहुत रेयर है। तो आज हम इसी कहानी के बारे में सुनने वाले हैं। ये कहानी है दोस्तों रशियन इमरजेंसी सिचुएशन के मिनिस्टर yevgeny zinichev की। और ये कहानी है कैसे वो एक व्यक्ति की जान बचाने के लिए खुद नदी में कूद जाते हैं, उनको डूबने से बचाने के लिए, और इस प्रोसेस में अपनी जान दे देते हैं। तो ये कहानी बहुत इंपॉर्टेंट है जब आप एथिक्स में पेपर फोर में अलग अलग वैल्यूज को, क्योंकि देखिए आपको वैल्यूज सिर्फ लिखना नहीं होता है, डिफाइन नहीं करना होता है, आपको एक एग्जाम्पल भी देना होता है। जब भी आप किसी वैल्यूज की बात करें तो उसमें इनका एग्जाम्पल एक बहुत ही नोवेल एग्जाम्पल होगा जो कि आपको अच्छे मार्क्स जरूर रिवॉर्ड करेगा। तो ये कहानी समराइज करें दो से तीन लाइन में और अपने नोट्स में कुछ वैल्यूज की लिस्ट मैं आपको दूंगा, उसमें आप ऐड कर दें। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है पेपर फोर के लिए भी। और वैसे भी अगर आप सिर्फ जानकारी के लिए भी ये वीडियो देख रहे हैं तो भी आपको इनके बारे में मालूम होना चाहिए। एंड हमारे यहाँ भी ऐसे मंत्री हों, ऐसी कामना हम जरूर करेंगे। तो क्या कहानी है, जल्दी से इस पर चर्चा अभी हम करने वाले हैं। तो इससे पहले आगे बढ़ूं दोस्तों, आपको बता देता हूं मेरा नाम है Kinjal Choudhary. आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। और नीचे दी गई मेरी Unacademy प्रोफाइल है, जहां पर यदि आप मुझसे जुड़ें तो आपको ढेर सारे फ्री Special Classes आती रहती हैं, उनकी नोटिफिकेशन वक्त के साथ मिलती रहेंगी। तो दोस्तों हुआ क्या, हुआ यूं, रशिया के इमरजेंसी सिचुएशन के मिनिस्टर्स थे yevgeny zinichev, पचपन वर्षीय थे, तो इनकी अभी पॉलिटिकल करियर पूरी बची हुई थी। तो एक आर्कटिक रीजन में एक एक्सपेडिशन चल रहा था और उसी में एक प्रोमिनेंट फिल्म मेकर थे जिनका नाम था दोस्तों alexander malnik. ये आप तस्वीर देख सकते हैं यहाँ पे उनकी। तो alexander malnik को बचाने में ये अपने प्राणों की आहुति दे देते हैं। तो हुआ यूं, हुआ यूं दोस्तों, एक आर्कटिक एक्सरसाइज चल रही थी रशिया की। कहां पर दोस्तों? ये हो रहा था नॉरिल्स्क रीजन में। ये सिटी है रशिया में, आप देख सकते हैं। इसी के आसपास वाले इलाके में आप देखें तो यहाँ पर ये जो इलाके हैं इसी में ये कहीं पर एक रशियन एक्सरसाइज चल रही थी।
तो यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर इसी एक्सरसाइज के दौरान renowned film director Alexander Melnik भी Russian minister के साथ जुड़े हुए थे। पर्पस था कि यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट्री बनवानी थी रशियन गवर्नमेंट को कि कैसे रशिया डेवलपमेंट ऑफ आर्कटिक होने वाला है, आर्कटिक रीजन को लेके। तो ये फिल्म डायरेक्टर इसलिए alexander malnik भी इनके साथ जुड़े हुए थे। तो ये डॉक्यूमेंट्री के लिए वो अच्छे लोकेशंस ढूंढना चाह रहे थे और साथ में ही वो Russian emergency situation minister Yevgeny Zinichev के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे थे। ये डॉक्यूमेंट्री बननी थी, सिर्फ गवर्नमेंट नहीं बाकी लोग भी थे, तो गवर्नमेंट भी चाहती थी इस प्रकार की डॉक्यूमेंट्री सामने आए, तो इसलिए इनको लेके चल रही थी। तो इसी दौरान उन लोकेशंस को ही ढूंढते दौरान एक क्लिफ था, एक चट्टान सी थी जिसमें एक नैरो पैसेजवे था जिसमें संभाल संभाल के चलना था। तो उसी संभल संभल के चलते वक्त अनफॉर्चुनेटली alexander malnik, ये जो आप तस्वीर में देख रहे हैं, इनका पैर फिसल जाता है, पैर फिसल जाता है और नीचे खाई, उस खाई में तेज बहाव में नदी बह रही थी और उसमें मेलनिक गिर जाते हैं, उस नदी में बहते हुए नदी में गिर जाते हैं। इसी दौरान Zinichev, Russian emergency situation minister Yevgeny Zinichev, वो चाहते तो किसी को बोल सकते थे कि जाओ जाके उन्हें बचाओ, उनके कमांड में इतने सारे लोग थे, वो किसी को भी बोल सकते थे कि कुछ करो, बचा लो, है ना, नीचे नदी में इमरजेंसी सिचुएशन कोऑर्डिनेट करो, बट वो जानते थे बहुत देर हो जाती, नदी में बहाव बहुत ज़्यादा था, तो इसीलिए उन्होंने आओ देखा ना ताओ, वो सीधा खुद कूद गए नदी में। क्योंकि अब देखिए, ये एक पॉलिटिशियन से एक्सपेक्ट करना कि किसी की जान बचाने के लिए अपने जान की बाजी लगा दें, ये उम्मीद नहीं की जाती। किससे उम्मीद की जाती है? ये उम्मीद की जाती है उनसे जो इसके लिए ट्रेंड होते हैं, जैसे फौजी, जैसे कोई पुलिस वाले हों, जैसे कोई सीक्रेट सर्विस के एजेंट रहे हों। तो दोस्तों, अगर yevgeny zinichev ने ये सब करके दिखाया तो इसके पीछे कारण था उन्होंने ये तीनों हैट पहन रखे थे अपने जीवन में। तो दोस्तों, वो मिनिस्टर ऑफ इमरजेंसी सिचुएशंस तो थे 2018 से अभी उनकी जब तक डेथ हो गई तब तक। इससे पहले वो पॉलिटिकल रोल में कैलिनिनग्राड के गवर्नर भी रह चुके थे, पर उससे पहले वो आर्मी जनरल थे। जब यूएसएसआर हुआ करता था तब वो केजीबी के ऑफिसर भी थे 1987 से 1991 तक। उसके बाद क्या होता है, केजीबी को डिसमेंटल कर दिया जाता है क्योंकि केजीबी एक कू कराने की कोशिश करती है, तो केजीबी टूटा तोड़ा जाता है और एफएसबी जो आज रशिया की आप देखें तो प्राइमरी इंटेलिजेंस की जो डिपार्टमेंट है, तो फेडरल सिक्योरिटी सर्विस जिसको एफएसबी कहा जाता है, तो ये उसके भी ऑफिसर रह चुके थे। तो इसमें भी बहुत सीनियर पोस्ट में ये रह चुके हैं towards the later part of his career. And last में ये प्रेसिडेंशियल सिक्योरिटी सर्विस में भी सर्व किया करते थे। इस दौरान इन्होंने रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन और दिमित्री मेडवेडेव, इन दोनों को ही कई फॉरेन टूर्स में उनकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी इन्होंने निभाई है। पुतिन के काफ़ी करीबी माने जाते थे ये। तो तो ये सारे रोल्स इन्होंने जो एड ऑन किए हैं, इस वजह से आप अगर देखें तो इनमें एक अलग करेज था और वही करेज शो हुआ जब उन्होंने एक फिल्म मेकर को बचाने के लिए खुद सीधा alexander malnik को बचाने के लिए खुद जब वो खाई में कूद जाते हैं। तो दोस्तों आज हम क्या-क्या इनसे सीख सकते हैं, आइए जल्दी से उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों ये सारे के सारे कुछ इंपॉर्टेंट वैल्यूज हैं। जब भी आप पेपर 4 में एथिक्स में वैल्यूज को डिफाइन करेंगे तो बिना एग्जाम्पल के आपका आंसर अधूरा है। कुछ वैसे ही जैसे ज्योग्राफी में डायग्राम्स जितने इंपॉर्टेंट हैं, पॉलिटी की बात करूं तो उसमें आर्टिकल्स कौन सा है कॉन्स्टिट्यूशन का वो कोट करना, और साथ ही साथ कोई इंपॉर्टेंट सुप्रीम कोर्ट की अगर उस पर कोई केस है तो उसको कोट करना जितना इंपॉर्टेंट पॉलिटी में होता है, कुछ उतना ही इंपॉर्टेंट या उससे ज्यादा ही इंपॉर्टेंट एथिक्स में एग्जाम्पल्स होते हैं। तो जब मैं बात करूं करेज, तो इन्होंने करेज शो किया उस तेज बहाव के नदी में जब वो कूद जाते हैं। तो ये पॉलिटिशियन से एक्सपेक्ट करना कि वो इस प्रकार का करेज शो करें, अदम्य साहस, तो बहुत कम लोग होते हैं जो इस प्रकार का अदम्य साहस का परिचय देते हैं, तो इन्होंने दिया, तो ये उनसे हमें सीखना चाहिए, हमारे पॉलिटिशियंस को भी सीखना चाहिए। जब हम वोट देते हैं तो हमें भी देखना चाहिए हमारे पॉलिटिशियन कैसे हैं। दूसरा, एम्पैथी, दूसरों के लिए जो उनके मन में चल रहा है वो समझ सकें, दूसरों के लिए जो पेन है वो फील करना is empathy. Empathy मतलब बस जानना, हाँ उसको दर्द है, वो गरीब है, हाँ गरीब है, अच्छी बात है, अच्छी बात तो नहीं है, दुख हो रहा है, बुरा लग रहा है, गरीब है, लेकिन वो गरीब है ऐसे फील करना कि जैसे मैं गरीब हूं, अगर वो फील करना, that is empathy. तो इन्होंने वो एम्पैथी भी यहां पर शो की है। सेल्फलेसनेस, सुप्रीम सैक्रिफाइस इन्होंने दिया, तो ये सेल्फलेसनेस भी इन्होंने शो किया। एक व्यक्ति के लिए वो पहाड़ से कूद गए, नदी से, नदी में कूद गए, तो ये सेल्फलेसनेस भी इन्होंने शो किया है। Next, leadership, lead from the front, आगे से हो सकता है जिस उस वक्त जहां पे उनके, जिनको बचाने के लिए ये कहते नदी में जाओ, उनकी आयु कम उम्र की हो, इनकी आयु ठीक ठाक थी, 55 साल के थे, एंड इनका एक बेटा भी था, इनके ग्रैंड चिल्ड्रन भी थे, तो इनके पास कुछ ऐसी पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी, तो इन्होंने हो सकता है वहां पे ये सब देख के कैलकुलेट किया हो और फिर वो कूदे हो, तो लीडरशिप भी इन्होंने शो किया है। सर्विस बिफोर सेल्फ, दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होता है सिविल सर्विस वैल्यूज में से भी, नोलन वैल्यूज तो नहीं, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए बहुत इंपॉर्टेंट वैल्यूज है सर्विस बिफोर सेल्फ, तो इन्होंने वो शो किया है। टू the extent इन्होंने खुद की जान की आहुति भी दे दी, प्राणों की आहुति भी दे दी इस सर्विस बिफोर सेल्फ को शो करने में। तो जो सर्विस है, इनका जो दायित्व है लोगों के प्रति, उसको इन्होंने मरते घड़ी मरते दम तक निभाया है। एंड फाइनली इंटीग्रिटी, दोस्तों ऑनेस्टी होता है, ये किसी को बोलते हैं अरे बचाओ बचाओ गिर गया। Integrity is when you know अगर मैं नहीं बचाऊंगा तो मैं गलत कर रहा हूं। I am trained for this, मैं ट्रेन किया गया हूं इस प्रकार के चीजों में लोगों को बचाने के लिए। जब मैं जब मैं प्रेसिडेंशियल सिक्योरिटी सर्विस में काम किया था तब मुझे ट्रेनिंग मिली होगी, जब मैं फेडरल सिक्योरिटी सर्विस में काम किया हूं तब मुझे ट्रेनिंग मिली होगी, आर्मी में काम किया हूं तब मुझे ट्रेनिंग मिली होगी। इस प्रकार से लोगों की जान को बचाना है तो मेरे पास वो ट्रेनिंग है। उसके बावजूद अगर मैं ना बचाऊं, कोई जरूरी नहीं था उनको नहीं बचाना, वो किसी को बोल सकते थे, कोई उंगली भी नहीं उठाता उनके इस डिसीजन पर, वो तब भी ऑनेस्ट कहलाते, पर इंटीग्रिटी नहीं होती क्योंकि इनके पास वो ट्रेनिंग थी। तो ये अपने आप से उनको आत्मग्लानि होता, अगर अगर ये नहीं बचाते तो इनको खुद कहीं ना कहीं क्राइसिस ऑफ कॉन्शियंस होता। तो वो जानते थे, इसीलिए उन्होंने आओ देखा ना ताओ, वो खुद कूद गए। तो दोस्तों ये सारी लर्निंग्स है। एंड हमारे देश में भी इतने सारे पॉलिटिशियंस हैं, उनकी भी बहुत सारी कहानी होगी। हो सकता है आज़ादी के पहले काफ़ी पॉलिटिशियंस की ऐसी कहानी हो जिनसे हमें इस प्रकार की लर्निंग्स हो। पर पोस्ट इंडिपेंडेंस कौन कौन से ऐसे पॉलिटिशियन रहे हैं, आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। दोस्तों आज की क्लास पसंद आई हो तो लाइक करें, इस चैनल PathFinder को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। तो दोस्तों जब भी Unacademy आए use the code K C one zero, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे तो आपको मेरी मेंटरशिप मिलेगी, हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA and geography optional को कवर करेगी। दोस्तों नीचे आपको बताना चाहूंगा एक लिंक दिख रहा होगा, तो अगर आप लोन के लिए अप्लाई करना चाहें तो आप उस पर जरूर क्लिक करें। इतना ही नहीं दोस्तों, आपके बहुत सारे मन में सवाल होंगे सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड, तो आप मुझसे पूछना चाहेंगे कि मैं कैसे मददगार साबित होऊंगा, तो आप वो लिंक में जो फॉर्म है उसको भरें एंड उसके बाद मैं या मेरी टीम से ज़रूर कोई आपसे जुड़ेंगे एंड आपके जो भी मन में सवाल है उसको हम एड्रेस जरूर करेंगे। तो इस लिंक को ज़रूर भरें, आपके मन में जो भी सवाल है UPSC एग्जाम एंड सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड उसको हम पूरे तरीके से फुलफिल करने वाले हैं। इसके सिवा दोस्तों आपको बता देना चाहूँगा कि इस वक्त कॉम्बो सब्सक्रिप्शन में आखिरी कुछ दिन बच रहे हैं, प्राइस हाइक होने वाला है। तो अल्टीमेट लाइव बैचेज हैं दोस्तों, इसमें उन्नीस ऑप्शनल सब्जेक्ट आप देखें तो आपको जीएस एंड ऑप्शनल में कवरेज होती है, एक सौ एक टेस्ट सीरीज है prelims मेंस ऑप्शनल तीनों की, एंड बहुत सारी दोस्तों जो एक एक्सेस ट्वेंटी प्लस फिजिकल बुक्स आपको मिल रही हैं, आप देख सकते हैं जीएस वन टू थ्री फोर सारे टॉपिक को हम कवर कर रहे हैं। इसके सिवा दोस्तों इसकी जो कीमत है एक साल की पचपन हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये है, दो साल की उन्यासी हज़ार सात सौ उनासी रुपये है और तीन साल की ninety six thousand nine hundred sixty three rupees है। तो प्राइसेस दोस्तों जल्द ही बढ़ जाएंगी, आखिरी एक हफ्ता चल रहा है तो उसके पहले सब्सक्रिप्शन ले लें। इसके सिवा दोस्तों आपको बताना चाहूँगा अगर आप सिर्फ प्लस सब्सक्रिप्शन लें तो दो साल की कीमत है चौंसठ हज़ार आठ सौ रुपये, दो साल की आइकन की कीमत है एक लाख चार हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये, एक साल की ऑप्शनल की कीमत है चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये। ये सारी कीमतें तब है जब आप कोड के सी वन जीरो का इस्तेमाल करते हैं। इसके सिवा दोस्तों फ्री टेस्ट सीरीज है तो इसका हिस्सा आप जरूर बने, के सी वन जीरो कोड का इस्तेमाल करें। आठ सितंबर से नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं तो इनको हम शुरू कर रहे हैं, इसका हिस्सा आप जरूर बने। Thank you so much for joining, have a great day, let's crack it.